Hello students, welcome to Creative Chemistry. तो बच्चा लोग, आज की अभी हम इस सेशन में पढ़ने जा रहे हैं empirical formula and molecular formula. जैसे आप लोगों ने पूरा एक महामोल वाला हमने एक वीडियो बनाया, वो पढ़ लिया, उसके बाद जो छोटे-छोटे और टॉपिक की वो भी सारे कवर किए। बस उसी तरह से ये जो टॉपिक आपका है ना, वो 4 या 5 मार्क्स के आपका जो भी ब्लूप्रिंट बनेगा अकॉर्डिंग टू that, ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है। जब भी आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा आप इतने खुश हो जाएंगे, यस चलिए ये क्वेश्चन तो मुझे Ajay sir ने सिखाया, मतलब मुझे आता है 4 आउट ऑफ 4 या 5 आउट ऑफ 5 मेरे फिक्स है, राइट। तो काफी बढ़िया सा टॉपिक है। एक हमने एक मेथड बनाया हुआ है, उस मेथड से आप सिंपली बस सॉल्व करते जाइए, डेटा पुट करते जाइए, आंसर अपने आप निकलते जाएंगे। तो देखिए ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले बहुत सारे बच्चों को इसका मतलब पता नहीं होता है। Molecular Formula का मतलब तो बहुत सारे बच्चों को पता रहता है, Empirical Formula मतलब क्या है भाई? तो देखिए मैं सिंपल थोड़ा एक छोटा सा एग्जांपल लेकर आपको सिखाता हूं। आप सबको ग्लूकोज का फॉर्मूला पता है, C six H twelve, C six H twelve O six. समझिए ग्लूकोज का जो भी फॉर्मूला है वहां से मैं 6 अगर कॉमन ले लूं, 6, तो ये फॉर्मूला बनेगा ऐसा C H two O, yes और नो। तो जो ये फॉर्मूला है हमारा C six H twelve O six, इसे कहा जाता है Molecular Formula। और यहां से मैंने ये 6 कॉमन ले लिया, इसे इंटीजर एन कहते हैं। बाकी का भी ये जो अंदर वाला पार्ट बचा इसे कहा जाता है Empirical Formula। तो अच्छा, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं? तो बच्चा लोग, आप लोगों को एक टॉपिक है आपके सिलेबस में, आ, कुछ बच्चों ने इसके पहले वाला वीडियो अगर नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, बाकी आपको पता है तो don't worry. Percentage composition या मास परसेंटेज, वहां पर हमें क्या दिया गया था क्वेश्चन में, ऑलरेडी एच टू ओ या किसी भी जो भी कंपाउंड है उसकी फॉर्मूला वहां पर ऑलरेडी हमें दी हुई होती। लाइक एज एग्जांपल के this C six H twelve O six. अभी यहां पर कार्बन के, हाइड्रोजन के, ऑक्सीजन के आपको परसेंटेज निकालने होते थे। कार्बन का जो भी मास है इस कंपाउंड में डिवाइड बाय टोटल, मतलब मॉलिक्यूलर मास इनटू 100, हाइड्रोजन का mass divide by molecular mass into 100, ऐसे करके हम परसेंटेज निकाल देते। यस, अभी यहां पर क्वेश्चन इसका पूरा उल्टा दिया हुआ है, मतलब कि आपको जो भी क्वेश्चन दिया जाएगा वहां पर क्वेश्चन में आपको परसेंटेज दिए जाएंगे, वहां से फॉर्मूला बनाना है। आपने मास परसेंटेज वाले में क्या किया था, फॉर्मूला से परसेंटेज। अभी ये जो टॉपिक है यहां से परसेंटेज से हमें पहले क्या बनाना पड़ेगा, ये Empirical Formula बनेगा। एंड Empirical Formula को हम इस ये जो डिजिट है इस डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कन्वर्ट होगा हमारा Molecular Formula में। भाई ये सारी चीजें करनी कैसे है, तो देखिए चलिए कैसे इसको सॉल्व करना है, क्या मेथड है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का।
हाँ, सबसे पहले मैंने आपको यहां पर एक फॉर्मूला का पूरा लिस्ट दिया हुआ है। देखिए हमको एग्जाम में सबसे पहला एक ऐसा एक टेबल बनाना है। मैं सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा। एलिमेंट मतलब आपके जो भी क्वेश्चन में आपको एलिमेंट दिया, आपको दिया होगा कि भाई कार्बन इतने परसेंट, हाइड्रोजन इतने परसेंट, ऑक्सीजन इतने परसेंट, क्लोरीन इतने परसेंट। तो जो भी एलिमेंट्स लिखे, फिर परसेंटेज लिखिए, फिर उनके एटॉमिक मास तो हम सबको पता रहते हैं, नहीं पता है तो don't worry, वहां पर एग्जाम में आपको क्वेश्चन में कहीं ऊपर एटॉमिक मास भी ऑलरेडी सभी के दिए हुए होंगे, राइट। उसके बाद अभी नेक्स्ट स्टेप आता है मोल्स ऑफ एटम्स। तो वहां पर आपको mass divide by atomic mass करना है, राइट। तो mass divide by atomic mass कैसे करना है वो भी हम आपको सिखाएंगे। फिर उसके बाद आपको लेना है मोल रेशियो, या उसे एटॉमिक रेशियो भी कहा, कुछ कुछ जगह पर कहा जाता है। एंड फाइनली आपको कन्वर्ट करना है इसे सिंपलेस्ट होल नंबर में। ये पूरा एक टेबल बनाना है। डायरेक्टली अभी आप पहली बार देखेंगे तो आपको लगेगा यार क्या समझा रहे हैं सर, सिर्फ बोल दिया। वो हम सॉल्व करेंगे तब पता चलेगा ना, राइट। एक दो तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करें तब आपका इसके ऊपर ग्रिप डेवलप होगा। तो चलिए इस टेबल से मुझे सिंपली क्या पता चलेगा, Empirical Formula. कैसे सॉल्व करेंगे तभी पता चलेगा। उसके बाद <clears throat> N is equal to molecular mass divide by empirical mass. Molecular mass कहां से लाएंगे भाई, Molecular Formula ही नहीं पता है तो मॉलिक्यूलर मास कहां से लाएंगे? Don't worry, question में आपको मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ होगा, राइट। तो मॉलिक्यूलर मास डिवाइड बाय जो भी आपने Empirical Formula बनाया इस टेबल से, divide by empirical mass, and last में molecular formula is equal to what, N into empirical formula. मतलब एन जो मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपको एक एग्जांपल बताया कि ग्लूकोज का जो भी आपका फॉर्मूला है वहां से अगर हम सिक्स को कॉमन लेते हैं तो six is your N integer ये, एंड इनटू आपका इस टेबल से जो भी Empirical Formula आता है वो। तो पहले कुछ ज्यादा सोचिए मत, सिर्फ ये जो भी सारी चीजें इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मतलब कि नोटबुक में आप लिख लीजिए, उसके बाद इसके बेस्ड क्वेश्चन करेंगे तब आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, राइट। तो चलिए पहले ये लिख लीजिए। चलिए बच्चों लिख लिया आप लोगों ने, तो अभी आगे बढ़ते हैं कैसे सारी चीजें अप्लाई करनी है। देखिए ये मुझे ऐसा एग्जाम में एक ऐसा क्वेश्चन दिया होगा। क्वेश्चन क्या है देखिए, percentage of carbon, hydrogen and oxygen are this, this and this. अच्छा, मुझे कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के परसेंटेज दिए हुए, फिर दिया है मॉलिक्यूलर मास, जो भी कंपाउंड है उसका फॉर्मूला नहीं पता है, उसका मॉलिक्यूलर मास 88 है भाई। अच्छा, तो decide the empirical formula and the molecular formula, right. तो Empirical Formula, molecular Formula कैसे पता कर रहा है? तो एग्जाम में सबसे पहले आपको इस तरह का एक टेबल बनाना है। बना लिया टेबल, राइट। चलिए अभी इसमें देखिए जो भी एलिमेंट्स दिए, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। चलिए स्टेप बाय स्टेप मैं यहां पर लिखता हूं, ये कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। चलिए क्वेश्चन में क्या दिया, कार्बन के परसेंटेज 54.55, हाइड्रोजन nine point zero six and last oxygen thirty six point thirty nine. भाई चलिए परसेंटेज लिख लिए। एटॉमिक मास सबका मुझे पता है, कार्बन का एटॉमिक मास रहता है ट्वेल्व, हाइड्रोजन का वन, ऑक्सीजन का सिक्सटीन। तो देखिए यहां तक तो भी मैंने कुछ क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं किया है, सिर्फ ये डेटा लिखने का मैंने एक स्टाइल बनाया हुआ है, तो सभी में एक ही टाइप का आपका फॉर्मेट रहेगा, तो इसके बेस्ड आप सभी क्वेश्चन अच्छी तरह से सॉल्व कर पाएंगे। जो भी मुझे एलिमेंट्स दिए थे, सबसे पहले मैंने एलिमेंट्स लिख दिए, उनके परसेंटेज लिख दिए, एटॉमिक मास लिख दिया। अभी हमारे टेबल में है नेक्स्ट मोल्स ऑफ एटम्स। तो मोल्स ऑफ एटम्स आपको कैसे निकालने हैं, देखिए यहां पर आपको मोल्स ऑफ एटम <clears throat> निकालने के लिए मैं आपको दो मेथड बताऊंगा। मतलब एक जो लॉजिकल मेथड है, देखिए कि ये जो परसेंटेज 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 दिए, समझ लीजिए कि हमें जो भी कंपाउंड दिया है, मॉलिक्यूलर मास तो हमें पता है एटी एट है, लेकिन जो भी कंपाउंड दिया उसका हंड्रेड ग्राम लिया है मैंने, कितना, जो भी कंपाउंड है हमारा उसका अगर टोटल मास हंड्रेड ग्राम है तो हंड्रेड ग्राम में ये जो भी हमारा कार्बन है वो कितने ग्राम बनेगा, fifty four point fifty five. आप कहेंगे सर वो तो परसेंटेज दिया है ना, हाँ परसेंटेज दिया, लेकिन समझ लीजिए कि हंड्रेड ग्राम कोई कंपाउंड है तो उस कंपाउंड के परसेंटेज बोले तो भी fifty four point fifty five बनेगा, या तो फिर हम उसका मास बोले कि भाई हंड्रेड ग्राम मैंने कंपाउंड लिया है तो वहां पर fifty four point fifty five percent carbon है, मतलब कि अगर ग्राम में लिखना चाहे तो fifty four point fifty five gram carbon, nine point zero six gram कौन, ये हाइड्रोजन, thirty six point thirty nine percent oxygen, right. तो देखो मोल्स मतलब क्या है, mole is equal to given mass upon molecular mass, given mass upon molecular mass. अगर ये सारी चीजें, सॉरी एटम है तो एटॉमिक मास, ये कुछ समझ में नहीं आता है तो एक शॉर्टकट मेथड बनाया हुआ है कि आप परसेंटेज क्वेश्चन में दिया है, एटॉमिक मास दिया है, तो आपको सिंपली यहां पर क्या करना है, column two divide by column three, column two divide by column three, मतलब कि मोल्स फाइंड करने के लिए देखिए मैं यहां पर दो मेथड लिखकर देता हूं आपको। मास, एक है आपको मास, जो भी मास है डिवाइड बाय आपको करना है मॉलिक्यूलर मास। या तो आप ये भी कर सकते हैं कि आपको जो भी क्वेश्चन में परसेंटेज दिए है डिवाइड बाय आप क्या कर लीजिए एटॉमिक मास, दोनों में से जो भी करेंगे यहां से ये मोल्स आपके निकल के आ जाएंगे, राइट। तो देखिए चलिए मैं यहां पर क्या करता हूं, fifty four point fifty five divide by twelve, चलिए जो भी नंबर आता है अभी हम लास्ट में कैलकुलेट करते हैं, nine point zero six divide by one, वो तो नाइन पॉइंट जीरो सिक्स ही रहेगा, thirty six point thirty nine, right, thirty six point thirty nine divide by sixteen. चलिए इसका कैलकुलेशन कर लिए, मैं कैलकुलेटर मेरा स्टार्ट कर लेता हूं।
ओके, चलो 54.55, चलो डिवाइड बाय 12, 4.545, 4.545। चलिए ये तो डायरेक्ट अभी 36.39 डिवाइड बाय 16, अभी 36.39 डिवाइड बाय 16, तो 2.274, 2.274। चलिए ये कर लिया। अभी इसके बाद एक और यहां पर ट्रिक आपको याद रखना है। देखिए यहां तक का मैं थोड़ा रिपीट करके दिखा देता हूं कि भाई हमने जो भी क्वेश्चन में दिया था वो परसेंटेज, उसके बाद यहां पर जो भी एटॉमिक मास तो हमें पता है, तो मैंने नेक्स्ट क्या किया, column 2 divide by column 3, मतलब percentage divide by atomicmass, मतलब गिवन मास डिवाइड बाय, यहां पर एटम है तो सॉरी एटॉमिक मास लिखना पड़ेगा, एटॉमिक मास, राइट। तो ये सारे नंबर्स निकल के आए। अभी यहां आगे आपको क्या याद रखना है ये देख लीजिए। यहां पर जितने भी नंबर है बच्चा लोग, सबसे छोटा स्मॉलेस्ट नंबर कौन है भाई, ये दिस वन इज दी, मैं यहां पर लिखता हूं स्मॉलेस्ट नंबर। अच्छा इसकी जरूरत क्यों पड़ी भाई स्मॉलेस्ट नंबर की, दिखाते आपको भाई स्मॉलेस्ट नंबर की क्यों जरूरत पड़ी। अभी देखो स्मॉलेस्ट नंबर, हाँ तो अभी नेक्स्ट एटॉमिक रेशियो, और इसे मोल रेशियो भी कहा जाता है। मतलब क्या करना है यहां पर, जो भी हमारे ये वैल्यूज है ना, ये देखिए यहां पर 4.45 है, तो मैं क्या करता हूं देखिएगा तो पता चलेगा आपको, 4 पॉइंट, ये जो भी आंसर आए 545, उसे डिवाइड करना है लोवेस्ट नंबर से, मतलब लोवेस्ट वैल्यू कौन सा है 2.274। अच्छा इसको डिवाइड भी करना है 9.06 को भी डिवाइड करना है 2.274 से, एंड 2.274 को भी डिवाइड करना है लोवेस्ट नंबर 2.274 से। तो चलिए इन सभी के आंसर, इसका तो आंसर 1 बनेगा। अभी इन सभी के आंसर्स क्या बनते हैं देख लेते हैं हम यहाँ पर। 4.454, तो इट इज अ 1.95, 1.958। अच्छा इसके बाद वाला जो नेक्स्ट जो है वो, तो ये बना 3.984 और ये तो 1। अभी लास्ट कॉलम लिखा है सिंपलेस्ट होल नंबर रेशियो, मतलब कि ये जो भी वैल्यूज है उनको आपको सिंपल नंबर में कन्वर्ट करना है। मतलब 1.95 है उसे हम 2 कह सकते हैं बच्चा लोग, यस it is the 2। 3.98 मतलब इट इज अ 4 और ये यहां पर 1। समझ में आ रहा है? स्टेप बाय स्टेप फिर से रिपीट करके समझा दे आपको। देखिए, हाँ देखिए यहां पर मुझे क्वेश्चन में कार्बन, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन तीनों जो भी एलिमेंट्स है उनके परसेंटेज दिए थे, तो मैंने परसेंटेज लिखे, देन मैंने लिखा क्या एटॉमिक मास। चलिए उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहां पर आपको करना है कॉलम 2 डिवाइड बाय कॉलम 3, मतलब percentage divide by atomicmass, ताकि आप मोल्स उसके पता कर पाए। ये भी एक मेथड है, मास जो भी है यहां पर, मतलब कि जो भी परसेंटेज है उसे मास हम कह सकते हैं, तो percentage divide by atomicmass. तो यहां से ये तीन वैल्यूज हमें मिली। ये जो भी तीन वैल्यूज मिलेंगे यहां पर बॉटम मोस्ट नहीं, कभी ये भी कभी ये भी, कोई भी, इन तीनों में से जो भी वैल्यू आपका स्मॉलेस्ट वैल्यू है उस स्मॉलेस्ट वैल्यू को समझ लीजिए, ये सारे वैल्यूज को उस स्मॉलेस्ट वैल्यू से क्या करना है, मुझे डिवाइड करना है। तो हर बार सभी मोल्स को मैंने इससे डिवाइड किया तो ये एटॉमिक रेशियो या मोल रेशियो भी कहा जाता है। अभी ये जो भी नंबर्स आए always nearer nearer whole number के नियरर रहेंगे, तो इसको डायरेक्टली मुझे होल नंबर में लिखना है। चलिए इतना तो समझ में आ गया। अच्छा अभी इसके बाद आगे क्या लिखना है, चलिए देखते हैं नीचे थोड़ा और। हाँ ये 2 4 1 कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन, तो देखिए मैं कैसे लिखता हूं इसको। So empirical formula is equal to carbon कितने 2, हाइड्रोजन कितने 4 एंड ऑक्सीजन कितने 1। तो this is my empirical formula. चलिए अभी इसका मैं एम्पेरिकल मास भी कैलकुलेट करके रखता हूं। आप सोचेंगे ये क्यों कर रहे हैं, फिर आगे पता चलेगा। Empirical formula mass, empirical formula mass, तो देखिए empirical formula mass 2 into carbon के 12 प्लस 4 प्लस 16, तो चलिए 16 प्लस 4 ये तो 20 हो गया और ये 24, तो टोटल मास बन जाएगा हमारा कितना, 44 ग्राम पर मोल, राइट, 44 ग्राम पर मोल हो गया। चलिए इसके बाद हमने जो आपको एक पूरा फॉर्मूला वाला लिस्ट दिखाया था वो उस स्लाइड पर हम वापस चलते हैं। देखिए ये हमने जो आपको दिखाया था यहाँ पर, यस, शायद आपको ये याद होना चाहिए क्या, अभी टेम्पररी इसको हम मिनिमाइज कर देते हैं। हाँ देखिए क्या था, ये पूरा आपको चार्ट बनाना है, उसके बाद n is equal to molecular mass divide by empirical mass करना है। तो हमने Empirical Formula इस टेबल से निकाल लिया, हाँ भाई Empirical Formula तो निकाल दिया। उसके बाद हमने एम्पेरिकल मास पता कर लिया, पता कर लिया। तो अभी हम नेक्स्ट क्या करेंगे, n calculate करेंगे। क्वेश्चन में मॉलिक्यूलर मास दिया हुआ है, उसको सिंपली एम्पेरिकल मास से डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने के बाद जो भी नंबर आता है उसे मल्टीप्लाई करते हैं। ये फॉर्मूला याद आ गया, तो चलिए उसको अप्लाई करते हैं। कहां पर थे भाई हम, ये यहां पर। चलो तो मैं अभी n पता कर लेता हूं, राइट। हाँ देखिए भाई n is equal to क्या है, molecular mass divide by empirical formula mass. तो भाई मॉलिक्यूलर मास क्वेश्चन में कितना दिया है, 88 divide by 44, so n is equal to क्या हुआ, 2। अच्छा n is equal to 2, तो मतलब कि हम ये लिख सकते हैं भाई क्या, Molecular formula is equal to n into क्या है, empirical formula, right. Molecular formula is equal to n into empirical formula. तो चलिए n कितना है, 2। हमारी Empirical Formula क्या थी, C two H four O one. तो अभी इसे 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो C four H eight O two. This is our final molecular formula, right. अभी समझ में आया, थोड़ा स्टेप बाय स्टेप ऊपर से फिर से देख लेते तो आपको परफेक्ट समझ में आ जाएगा। देखिए इस टेबल की हेल्प से जो भी परसेंटेज दिए थे, जो भी हमें एटॉमिक मास पता था, वहां से ये सारे स्टेप्स हमने फॉलो करके Empirical Formula निकाल ली। देखिए भाई ये हमारी हो गई थी empirical formula, right, this is our empirical formula. उसके बाद उसका Empirical Formula मास भी हमने ऑलरेडी यहां पर निकाल के रख दिया। क्यों भाई? क्योंकि हमें पता है आगे आगे यहां पर इसकी जरूरत पड़ने वाली है, molecular mass divide by empirical mass. चलो ये भी कर लिया। उसके बाद molecular formula is equal to what, ये जो हमने n निकाला this divide by this, उससे जो भी आपका Empirical Formula उसे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बनेगा Molecular Formula. तो पहले टेबल से Empirical Formula निकालो, उसका मास पता कर लो, ताकि आपको यहां पर इसकी जो कैलकुलेशन करनी है वहां पर हेल्प हो जाए। देन सिंपली जो भी एन का वैल्यू आता है इसे यहां से मल्टीप्लाई कर दो। रेडी, परफेक्टली क्लियर। तो चलिए पूरा आपको यहाँ लिख देना, मैं आपको टेबल दिखा रहा हूं, आप टेबल का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए, क्वेश्चन भी देख लीजिए, लिख लीजिए जो भी करना है, राइट। चलिए अभी आगे नीचे वाला थोड़ा पार्ट, हाँ चलो ये भी आप स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, चलिए अभी इसी तरह के और क्वेश्चन भी आगे करते हैं तो ज्यादा समझ में आएगा। चलिए अभी एक और नेक्स्ट जो हमारे टेक्स्ट बुक में इलास्ट्रेशन दिया है 1.2 एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में, तो ऑब्वियसली यार इंपॉर्टेंस ज्यादा ही है। क्या दिया है? A compound contain 4.06% hydrogen, 24.27% carbon and 71.65% chlorine दिया है। Its a molecular mass is this, what are its empirical and molecular formula. अच्छा चलिए अभी आपको फटाफट ये चीजें आनी चाहिए। सबसे पहले हाइड्रोजन कार्बन क्लोरीन सीक्वेंस ये है, तो भाई हाइड्रोजन कार्बन क्लोरीन इनके परसेंटेज, चलिए हाइड्रोजन के 4.07, कार्बन 24.27 एंड लास्ट क्लोरीन 71.65। चलिए इनके एटॉमिक मास, हाइड्रोजन का 1, कार्बन का 12 एंड क्लोरीन को आपका याद, मतलब आपको क्लोरीन का याद होना चाहिए 35.5। चलिए मोल्स में क्या करना है, अभी अभी हम लोगों ने सीखा कि यार कॉलम 2 डिवाइड बाय कॉलम 3 मतलब percentage divide by atomicmass, या हम ये कह सकते हैं कि अगर 100 ग्राम है तो ये परसेंटेज है वही हमारे ग्राम्स होने वाले, तो gram divide by atomicmass होने वाला है। तो देखिए यहाँ पर 4.07 डिवाइड बाय 1 होने वाला है, यहाँ पर 24.27 डिवाइड बाय 12 होने वाला है, यहाँ पर 71.65 डिवाइड बाय 35.5 होने वाला है। चलिए इसका तो आंसर 4.07 ही बनेगा। अभी 12 24.27 है तो ऑब्वियसली नियरर 12 रहेगा, लेकिन एग्जैक्टली सॉरी नियरर 2 रहेगा, बट एग्जैक्ट कितना है वो हमें 24.27 डिवाइड बाय 12, हाँ तो 2.022, 2.022। अभी यहाँ 71.65 डिवाइड बाय 35.5, हाँ तो ये हुआ 12.01, सॉरी 2.0183, राइट। तो ऑब्वियसली ये जो सारी तीन वैल्यूज है इसमें सबसे छोटी वैल्यू 2.01 है या 2.02 है, तो दिस वन इज दी क्या है ये स्मॉलेस्ट नंबर या स्मॉलेस्ट वैल्यू। तो बाकी के जो सारे मोल्स है इन सारे मोल्स को इससे डिवाइड कर दे। चलो भाई इनसे डिवाइड कर देते हैं। क्या ये 4.07 डिवाइड बाय 2.0183, फिर उसके बाद ये 2.022 डिवाइड बाय 2.0183 एंड 2.0183 डिवाइड बाय 2.0183। तो ये तो भाई साहब 1 होने वाला है। 4.07 डिवाइड बाय तो इट इज अ 2.01, ये हुआ 2.016, तो नियरर टू हो गया। चलिए इसको अभी क्या कर लेते हैं कैलकुलेटर में, 2.022, तो इट इज अ नियरली 1.00, 1.00। तो इसे अगर होल नंबर में कन्वर्ट करें तो ये 2, ये 1, ये 1 हो गया, राइट। तो हमारा जो हाइड्रोजन, कार्बन एंड क्लोरीन का जो भी Empirical Formula बनने वाला है वो 2 1 1 के प्रपोर्शन में बनेगा, यस और नो। चलिए अभी कैलकुलेटर टेम्पररी थोड़ा साइड पर यहां पर रख देते हैं, 2 1 1। चलिए ये नंबर्स याद रखना आप। ओके चलो, तो अभी आगे क्या लिखेंगे, Empirical Formula is equal to carbon 2, सबसे पहले हाइड्रोजन था शायद, कार्बन नहीं था भाई, हाइड्रोजन था ना, हाइड्रोजन कार्बन क्लोरीन। हाँ ऐसी गलती आप भी कर सकते हैं। हाइड्रोजन कितने हैं भाई, 2, कार्बन 1 एंड क्लोरीन भी 1। चलिए ये ऐसा कुछ Empirical Formula हमारा निकल के आया। अभी इसका empirical, empirical formula mass is equal to 2 times hydrogen plus carbon plus 35.5 chlorine. तो चलिए अभी इसका समेशन तो मुझे करना ही पड़ेगा, 49.5।
49.5 ग्राम पर मोल। चलिए ये हो क्या हो गया, Empirical Formula बस। अच्छा अभी एन निकाल लेंगे इसका, राइट। चलो तो देखो अभी एन इज इक्वल टू बच्चों क्या है, N is equal to molecular mass upon empirical formula mass. अच्छा मॉलिक्यूलर मास क्वेश्चन में कितना दिया है, ऊपर जाकर देखना पड़ेगा भाई कितना दिया है। Yes, molecular mass is equal to 98.96, 98.96, 98.96 divide by empirical formula 49.5। चलिए अगर इसको डिवाइड करते हैं तो it is a 1.99, so it is the 2, right. तो n is equal to यहां पर भी कितना हो गया 2। तो अभी आपको क्या लिखना है, so molecular formula is equal to n into empirical formula, right. चलो तो अभी n 2 and empirical formula हमारा क्या था, ये रहा H2CCl, so it is the H4C2Cl2। तो this is your final molecular formula, right. तो चलो इसको भी आप पूरा कॉपी कर लो नोटबुक में, इसको भी मिनिमाइज कर देते हैं। हाँ ये पूरा टेबल आपको, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन तो आपका टेक्स्ट बुक में है ही ऑलरेडी, लेकिन पूरा टेबल आपको बनाना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, राइट। चलिए अभी आगे जाने देते ऊपर। हाँ ये भी जो पूरा पार्ट है वो भी लिख लीजिए, चलो स्क्रीनशॉट ले लो इसका भी, क्लियर। चलिए आगे अभी एक और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाँ ये एक, एक बढ़िया सा क्वेश्चन है, एक्सरसाइज का हमारा क्वेश्चन है एनसीईआरटी 1.3। यहाँ पर थोड़ा एक नया ट्विस्ट आएगा, तो इस एग्जाम्पल का तो कभी मिस मत कीजिएगा, राइट। क्या चीज है, छोटी सी इंपॉर्टेंट चीज है, वो देखते हैं। देखिए यहाँ पर पहले दिया है determine the empirical formula of N, only empirical formula ही पता करना है, काफी बढ़िया है। चलिए empirical formula of oxide of iron, ऑक्साइड ऑफ आयरन मतलब समझ लीजिएगा यहां पर Fe and ऑक्सीजन दोनों है। अच्छा, 69.9% आयरन एंड 30.1% डाइऑक्सीजन। कभी-कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसा लिखते हैं 69.9% iron and remaining is oxygen, right. तो मतलब आपको पता होना चाहिए कि रिमेनिंग इज ऑक्साइड या रिमेनिंग इज ऑक्सीजन, मतलब कि जो भी परसेंटेज बचते हैं आउट ऑफ 100 30.1 वो क्या होगा, ऑक्सीजन। तो चलिए पहले Fe एंड ये लिख लेते हैं। चलो भाई एकदम सिंपल फटाफट Fe and oxygen. Fe के परसेंटेज 69.9, ऑक्सीजन के परसेंटेज यहां पर है 30.1, राइट। चलिए आयरन का मास 56, चलिए ऑक्सीजन का मास 16। अभी मोल्स कैसे है, तो कॉलम 2 डिवाइड बाय कॉलम 3, मतलब कि जो भी आपको परसेंटेज दी है उसको आप एटॉमिक मास से डिवाइड करो। यहां पर भी 30.1 जो भी है उसको भी एटॉमिक मास से डिवाइड करोगे तो आपके मोल्स मिल जाएंगे। चलिए इसको करने के लिए हम हमारा अच्छा सा छोटा सा कैलकुलेटर चालू कर लेते हैं। भाई कहाँ गया, 69.9 डिवाइड बाय 56, तो इट इज द 1.248, 1.248 और यहां पर 30.1, 1.881, 1, 1.881। चलिए अब इसके आगे वाला नेक्स्ट स्टेप क्या रहता है भाई, इसके आगे वाला नेक्स्ट स्टेप हम ये लिख सकते हैं। देखो भाई चलो क्या करते हैं एटॉमिक रेशियो में हम बोलो तो ये जो भी हमारा आया उस दोनों में से दिस वन इज योर क्या स्मॉलेस्ट वैल्यू। एग्जाम में आपको इसको ऐसे पर्टिकुलरली मेंशन करके नहीं दिखाना है, आपके दिमाग में रखना है, लेकिन मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए यहां पर लिख रहा हूं। तो 1.248 डिवाइड बाय 1.248, लेकिन यहां पर 1.881 डिवाइड बाय 1.248, तो चलिए ये तो 1 हो जाएगा। अभी 1.881 तो इट इज अ नियरली 1.50, नियरली 1.50 है भाई, 1.50। अभी यहां पर बच्चे लोग अब कंफ्यूज ये हो जाते हैं या कुछ बच्चे मिस्टेक भी ये कर देते हैं। देखिए अब लास्ट क्या है, सिंपल होल नंबर। अभी यहां पर मिस्टेक होने के ये चांसेस है कि भाई सिंपल होल नंबर में कन्वर्ट करने के लिए 1 को तो चलो हम 1 लिख देते हैं मेरे भाई, लेकिन 1.50 को क्या लिखे, 1 लिखे या 2 लिखे।
हाँ, ये थोड़ा कंफ्यूजन हो गया, तो कुछ बच्चे 1 लिख देते, कुछ बच्चे 2 लिख देते। नहीं, आपको इसको सिंपल नंबर में कन्वर्ट करना है। कैसे? मल्टीप्लाइड बाय 1 2 3 4 5, मतलब आपको ये जो नंबर है उसे ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है, इस नंबर को ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि वो सिंपल होल नंबर में कन्वर्ट हो जाए। मतलब कि अगर मैं 1.50 को 2 से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये 3 हो जाएगा, लेकिन गलती से मैंने अगर 1.50 को 3 से मल्टीप्लाई कर दिया तो, तो वो 4.5 समथिंग चला जाएगा। समझ में आ रहा है? तो वो 4.5 बनेगा, तो 4.5 is not a simple whole number. मतलब कि आपको इसको ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि वो सिंपल होल नंबर या काफी उससे क्लोज हो जाए। तो यहां पर मैं क्या करता हूं, देखिए यहां पर इसको मैं मल्टीप्लाई it by 2, ये स्टेप आपको ऑलवेज याद रखना है। हाँ, तो अगर मैं इसे मल्टीप्लाई बाय 2 करता हूं तो इस अकेले को नहीं, इसकी वजह से मुझे ऊपर वाले नंबर को भी मल्टीप्लाई बाय क्या करना पड़ेगा, 2 करना पड़ेगा। That's why ये जो हमारा वैल्यू बनेगा ना, हाँ ये भी वैल्यू बनेगा मेरा 2 और ये वैल्यू बनेगा मेरा 3। चलिए यहां पर बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, थोड़ा ये जो पूरा एग्जाम्पल है उसको साइड में छोड़ो, थोड़ा डिटेल में ये समझते कि अगर सर हमें कभी क्वेश्चन में यहां पर ये वैल्यू ऐसे मिल गई 2.25, तो इसे हम राउंड अप करके 1 ले सकते हैं? नहीं, आपको 1 पॉइंट समथिंग काफी क्लोज है, 0.00 में समथिंग कुछ डिफरेंस है, तब आप 1 ले लीजिए, चलेगा। अगर आपका वैल्यू ऐसा हो रहा है, देखिए 1.90, इसको नीचे ले लेता हूं मैं थोड़ा, 1.98 चल रहा है, 1.99 चल रहा है, 1.95 चल रहा है, तो आप डायरेक्टली इसको 2 ले लीजिए, चलेगा। लेकिन आपका वैल्यू ऐसा है 1.25, हाँ ये वैल्यू है 1.01, 1.009 या 1.09, तो इसे आप 1 लो तो चलेगा। लेकिन this is the 1.25, तो 1.25 को आपको एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है ताकि वो होल नंबर में कन्वर्ट हो जाए। अच्छा, वो कैसे पता चलेगा? Simple try and error method. मतलब आपको देखिए 1.29 को पहले मैं 2 से मल्टीप्लाई करता हूं तो वो क्या बनेगा, अगर मैंने 2 से मल्टीप्लाई किया तो वन, सॉरी, two point fifty, two point fifty कोई होल नंबर है नहीं, तो भाई 2 से मल्टीप्लाई किया ये गलत है। 1.25 को अगर मैं 3 से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये बना 3.75। 3.75 is also not a whole number, cancel. अगर मैं 1.25 को 4 से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये बन जाएगा मेरा 5।
यस, तो आपको 1.25 अगर यहां पर दिखे तो आपको उसको 4 से मल्टीप्लाई करना है राउंड अप करने के लिए। अभी उसे 4 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो बाकी के जो भी एलिमेंट्स है वो already near to simple whole number है, फिर भी उन सभी को अगर इसको 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसको भी करना पड़ेगा, अगर इसको 4 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो सारे एलिमेंट्स को 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आप सोचेंगे अगर मुझे वैल्यू ये मिल गई 1.33 तो, तो 1.33 को एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करो ताकि ये 1.33 आपका होल नंबर में कन्वर्ट हो जाए। तो यार 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2.66 बनेगा, 2.66 is not a whole number. 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 3.99, 3.99, तो नियर टू होल नंबर। तो यस आप 4 फिर आगे वहां पर ले सकते हो। तो आपको 1.33 को किससे मल्टीप्लाई करना है, 3 से। और सिंपल टेक्निक बताऊं, देखिए आगे वाला नंबर जो भी आपका वो तो होल नंबर ही है, तो जो पीछे वाले जो डिजिट्स है उनको किस नंबर से मल्टीप्लाई करें ताकि वो जो पीछे वाले जो डिजिट है वो 1 में कन्वर्ट हो जाए। मतलब कि यार देखो यहां पर 0.25 था तो 25 को हम 4 टाइम्स रिपीट करते हैं, 25, 25, 25, 25, तो 100 या 1 हो सकता है, राइट। उसी तरह से ये 0.33 है तो 0.33, 0.33, 0.33, 3 टाइम्स करेंगे तो 0.99 तक पहुंच गए। समझ में आ रहा है? तो आप जब भी ऐसे बीच में कहीं पर फंस जाए तो डायरेक्टली आपको सिंपली अपने आप होल नंबर नहीं करना है, उसे किस कोई ना कोई एक नंबर से आपको मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ेगी, राइट। बस यही डेंजर वाला पार्ट था इस न्यूमेरिकल में, राइट। तो I hope कि आपको ये जो सारी चीजें मैंने यहां पर सिखाई इससे ये परफेक्टली समझ में आ गया। फिर क्वेश्चन पूछेंगे सर 1.4 हुआ तो 1.4 को भी 2 3 4 5 6 कोई ना कोई एक नंबर तो ऐसा मिलेगा ही आपको कि जहां से वो आपका आंसर जो भी आएगा वो या तो होल नंबर होगा या near to very close to whole number आ जाएगा। बस वही से आप उसको मल्टीप्लाई कीजिए और सभी को उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो ये ट्राई एंड एरर मेथड से ही चलेगा, लेकिन बहुत ही एक्सट्रीमली हार्ड लेवल के क्वेश्चन आएंगे तभी आपको इतने सारे इतने मोर कॉम्प्लिकेटेड टाइप के आपको क्वेश्चंस देखिए। बाकी हमारे टेक्स्ट बुक में ये है तो पहले ये अच्छी से प्रिपेयर कीजिए, बाकी के क्वेश्चन के बारे में इतना टेंशन अभी मत लीजिए, राइट। तो चलिए अभी हमने मल्टीप्लाई कर दिया 2 एंड 3, बाकी की जो सारी अभी नए काम की चीजें वो सारी मिटा देते हैं, ओके। चलो तो अभी हम इसका 2 एंड 3 नंबर तो मुझे पता चल गया, क्वेश्चन यहां पर दिया है, तो मैं सिंपली अभी यहां पर नीचे क्या लिख दूंगा, Empirical Formula ही मुझे पूछा है, राइट। तो देखिए भाई Empirical formula is equal to क्या हुआ, carbon sorry Fe two and oxygen three, तो फॉर्मूला हुआ हमारा Fe2O3। समझ में आ गया परफेक्टली। चलो कैल्सी को मैं मिनिमाइज कर देता हूं, अब अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके बच्चों, चलिए इसका स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लिया, लिख लिया। हाँ, अभी एक्सरसाइज का 1.34 most important example for 4 marks या 5 मार्क्स के लिए, राइट। इसमें कुछ नई चीज क्या है देखिए, थोड़ा डिफिकल्ट, सबसे ज्यादा डिफिकल्ट है इसीलिए मैंने इसको लास्ट में लिया है। डिफिकल्ट चीज ये कि इसके पहले हमने जो भी सारे क्वेश्चंस किए ना, वहां पर कार्बन हो या हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, सभी के परसेंटेज जो भी थे all they are already given. अभी यहां पर हमें क्या करना है कि इसके पहले हमने एक टॉपिक पढ़ा हुआ है मास परसेंटेज या परसेंटेज कंपोजिशन ऑफ एलिमेंट्स। हाँ, तो उस कंसेप्ट को यूज करके पहले हमें पहले मास परसेंटेज निकालना है एंड मास परसेंटेज के बाद हम वो टेबल वाला पार्ट आगे करेंगे, राइट। तो देखिए अभी यहां पर क्या करना है, पहले देखिए question, the welding fuel gas, welding के लिए कोई एक गैस रहती है, राइट। हाँ, उसके बारे में बात करें, कार्बन हाइड्रोजन ओनली, जो भी गैस है, राइट, वो कार्बन एंड हाइड्रोजन है। चलिए, burning of small sample of it in oxygen atmosphere में इसका कंबशन प्रोसेस हो रहा है, बर्निंग प्रोसेस हो रहा है, तो ये 3.38 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड जनरेट करती है, 0.690 ग्राम वाटर जनरेट होता है एंड नो अदर प्रोडक्ट। अच्छा, कोई और प्रोडक्ट्स आपको नहीं मिल रहे। फिर क्या कहा गया, और वॉल्यूम ऑफ 10 लीटर एसटीपी पर अगर इस गैस का हम 10 लीटर वॉल्यूम लेते हैं तो वो कितना वेट मिलता है हमें, 11.6 ग्राम। तो अच्छा, इन सारे डेटा से आप Empirical Formula कैलकुलेट कर लीजिए, Molecular Formula कैलकुलेट कीजिए, sorry molecular mass and molecular formula calculate कीजिए। बढ़िया सा क्वेश्चन है, थोड़ा शांति से धीरे धीरे सॉल्व करेंगे तो मजा आएगा, राइट। देखिए इसको मैं कुछ इस तरह से एग्जाम में ये जो सारी चीजें मैं अभी लिख रहा हूं उनमें से कितना चीज आपको लिखना है कितना नहीं लिखना है वो बाद में समझाएंगे। पहले देखिए ये सी, मैं एक कंपाउंड ले लेता हूं, ये ले लिया मैंने, देखिए सी एक्स एच वाई, क्योंकि कंपाउंड का मुझे Molecular Formula पता नहीं है, लेकिन ये कहा गया है कि जो भी वेल्डिंग वाला जो गैस है वो कार्बन एंड हाइड्रोजन से बनी हुई है वो गैस, तो ये ले लिया। इसका ऑक्सीजन में कंबशन हो रहा है तो इसे बैलेंस नहीं कर रहा हूं, सिर्फ लिख रहा हूं O2, right. चलिए अभी आगे क्या जनरेट करिए, CO2 and H2O, दो चीजें जनरेट कर रहा है वो, CO2 and H2O। चलिए अभी देखिए मुझे क्वेश्चन में ये दिया गया है कि अगर ये कंपाउंड, इसका मुझे मास नहीं पता है, लेकिन ये दिया है कि CO2 कितना जनरेट होता है, by it generate 3.38 gram CO2 generate करता है एंड 0.690 ग्राम वहां से क्या जनरेट होता है, H2O generate होता है। अच्छा भाई, तो देखिए मैं सबसे पहले क्या करता हूं, ये जो स्टेप है ना, मैं यहां पर आपको रिमेंबर लिख कर देता हूं, आपको ये सब कुछ याद रखना है। डायरेक्टली एग्जाम में माइंड क्लिक नहीं करेगा। रिमेंबर मतलब मैं बच्चों को ऐसा याद रखवाता हूं कि रिमेंबर मतलब आप वहां पर राम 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 लिख लीजिए। क्या ये रिमेंबर मतलब राम राम राम। आप लोगों ने वो आमिर खान की इश्क मूवी देखी होगी, है ना, राम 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 राम। बस जब भी टेंशन वाली बात हो, जहां पर लग, लगता है आपको कि यहां पर मिस्टेक होने के चांसेस है, बस ये कर लीजिए राम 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 राम, मतलब वहां पर आप रिमेंबर लिख लीजिए। देखिए रिमेंबर में यह लिखना है कि इन CO2, इन CO2 देखिए ऐसा होता है 44 ग्राम CO2 contain क्या, कार्बन कितना, 12 gram carbon, 44 gram is the molecular mass of CO2। अगर CO2 का मैं मास कैलकुलेट करूंगा 12 प्लस ये 32 तो 44 ग्राम। तो अगर 44 ग्राम मैं ले रहा हूं तो वहां पर 12 ग्राम क्या हो रहा है, कार्बन है भाई। तो अगर यहां पर मुझे दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, ये अगर कहीं पर भी अगर 3.38 ग्राम CO2 generate हो रहा है तो उसमें कितने ग्राम कार्बन हो गए। तो चलिए ये मैं कैलकुलेट कर सकता हूं, कर सकता हूं भाई। कैसे, देखिए 3.38 इंटू 12 डिवाइड बाय 44। चलिए अभी हमारा कैलकुलेटर कहां चला गया, कैलकुलेटर में अभी हम करेंगे 3.38 इंटू 12 डिवाइड बाय 44, चलो डिवाइड बाय 44, तो ये हुआ आपका 0.921, करीबन 0.921। तो देखिए मैं लिख देता हूं यहां पर, थोड़ा इसे ऊपर ले लेते हैं। चलिए कितने ग्राम्स आए, 0.9218 ग्राम कार्बन। अच्छा चलिए उसी तरह से नेक्स्ट एक स्टेप फिर से अगेन रिमेंबर आपको लिखना है यहां पर, CO2 के बदले अभी नेक्स्ट H2O generate होता है। हाँ भाई H2O, तो H2O में हम ये लिख सकते हैं कि 88 ग्राम H2O है हमारे पास, तो वहां पर हाइड्रोजन कितने ग्राम से? 2 ग्राम। अच्छा, तो अभी कितने ग्राम यहां पर 0.690 वाटर जनरेट हो रहा है? It produces 0.690 gram H2O, तो उनमें कितने ग्राम हाइड्रोजन होंगे मेरे भाई? चलिए भाई हाइड्रोजन के ग्राम्स यहां पर पता कर लेते हैं कितने ग्राम्स। ये 0.690 into 2 divide by 18। चलिए कैलकुलेटर में कर लेते हैं। So it is the 0.0766 something grams, कुछ आंसर आया मेरा यहां पर 0.0766 ग्राम हाइड्रोजन। चलिए ये तो अभी मुझे ग्राम्स मिले, लेकिन मुझे नेक्स्ट जो हमारा अभी एक टेबल वाला जो पूरा फॉर्मेट लिखने वाले हैं वहां पर परसेंटेज चाहिए। तो परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करते हैं? जो भी आपका मास है divide by total molecular mass, जो भी मास इंटू 100 करेंगे, मतलब यहाँ जो भी कार्बन का मास है इसका परसेंटेज मुझे निकालना है। तो देखिए परसेंटेज कैसे निकालेंगे, इसके थोड़ा ऊपर जाने देते हैं, ये मास भी दिखना चाहिए कार्बन का, यस। चलो हाँ देखो अभी नेक्स्ट एक और step, remember percentage of carbon. तो क्या होगा, percentage of carbon is equal to mass of carbon in given compound divide by total mass into 100। By total mass कितना, तो यहां पर चलिए कॉलम बना देते हैं बीच में, ऊपर एक लिख देता है total mass is equal to 0.9218 plus 0.0766, right, equal to by कितना होता है, so it is the 0.9984, 0.9984, right, 0.9984 ग्राम, ये टोटल मास है। तो देखिए परसेंटेज ऑफ कार्बन मैं कैसे निकालूंगा, मास परसेंट मतलब मास ऑफ कार्बन, कार्बन का मास है भाई point nine two one eight divide by total mass है भाई point nine nine eight four. चलिए अभी इसका परसेंटेज निकाल लेते हैं। So ninety two point thirty two into hundred, so it is the ninety two point three two seven percent वहां पर भाई कौन है, कार्बन। उसी तरह से हम हाइड्रोजन के परसेंटेज भी निकाल सकते हैं। हाँ भाई निकाल सकते हैं, कैसे देखिए, परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन, चलिए हाइड्रोजन का मास कितना है, point zero seven six six, point zero seven six six divide by this total mass point nine nine eight four, right, into hundred करेंगे। चलिए भाई ये भी कैलकुलेटर में कर ले, seven point six seven two percent hydrogen. तो अभी तक हमने ये सारी जो भी चीजें कि सिर्फ हमने लोगों ने क्या निकाला, परसेंटेज। अभी ये जो पूरा जो टेबल वाला पार्ट था वो तो सारा अभी बाकी है। देखिए थोड़ा इसको पहले रिवाइज कर लेते हैं, क्या है ये चीज, थोड़ा इसे छोटा कर देता हूं मैं, हाँ, ताकि हम अच्छी तरह से इसे समझ पाए। हाँ देखो, I hope कि आपको ये सब कुछ दिख रहा है। हाँ चलिए इतना ठीक है। अभी देखो मैंने कोई एक रिएक्शन बनाया, यहां पर मुझे क्वेश्चन में दिया था three point thirty eight gram carbon dioxide generate हो रहा है, point six ninety gram H two O generate हो रहा है the by the combustion of this C X H Y, मतलब कोई भी एक हाइड्रोकार्बन कंपाउंड है, मुझे पता नहीं है उसका नाम, मॉलिक्यूलर Formula कुछ भी। चलिए तो मैंने ये लिखा कि यार अगर मैं 44 ग्राम सी ओ टू ले रहा हूं तो वहां पर 12 ग्राम कार्बन जनरेट हो रहे हैं। तो अगर मैं 3.38 ग्राम सी ओ टू लूंगा, मतलब कि जो ये जनरेट हो रहा है 3.38 ग्राम सी ओ टू जनरेट हुई, तो उनमें कार्बन का मास कितना है, तो it will be your point nine two one.
वन एट। उसी तरह से अगर H2O में 18 ग्राम लेता हूं तो उनमें 2 ग्राम हाइड्रोजन है, तो अगर 0.690 ग्राम को H2O मॉलिक्यूल जनरेट हो रहे हैं, राइट, तो वहां पर हाइड्रोजन का मास कितना है भाई, तो यहां पर हाइड्रोजन का मास 0.0766। ये दो मुझे हाइड्रोजन एंड ऑक्स कार्बन के मास मिल गए। इन सभी मास, दोनों मास का मैंने टोटल कर कर ये टोटल जो भी कंपाउंड, जो भी प्रोडक्ट मिली मुझे, ये प्रोडक्ट का मास है, राइट। चलिए अभी इस प्रोडक्ट में जो भी मास है, ये सॉरी ये जो मास है वो प्रोडक्ट का मास नहीं है, सॉरी ये जो हमने रिएक्टेंट लिया है उसका मास है। प्रोडक्ट का मास तो हमने जो क्वेश्चन में ये जो डेटा दिया है ना, हाँ, ये दो चीजों का मैं अगर समेशन करूंगा तो टोटल मास ऑफ मुझे प्रोडक्ट मिल जाएगा। लेकिन ये जो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 है उनमें से सिर्फ मैंने कार्बन का मास अलग निकाला, ये हुआ। H2O का ये जो भी मास मुझे दिया था उनमें से मैंने सिर्फ हाइड्रोजन का मास निकाला, ऑक्सीजन का मास को मैंने छोड़ दिया। तो यहां से कार्बन का मास, यहां से हाइड्रोजन का मास, इन दोनों का टोटल हुआ तो वो मास किसका बन गया, CXHY, मतलब कि जो हाइड्रोकार्बन वेल्डिंग फ्यूल गैस है उसका मास बन गया। चलिए वो तो टोटल मास हो गया हमारा ये, लेकिन मुझे परसेंटेज निकालने, तो जो भाई कार्बन का मास है CO2 में तो वो है 0.9218, उसको मैंने टोटल मास से डिवाइड कर दिया तो कार्बन इतने परसेंट। उसी तरह से हाइड्रोजन के मास को भी टोटल मास से मैंने डिवाइड कर दिया तो ये परसेंटेज हुए 7.67। तो आपको दोनों के परसेंटेज याद रखने हैं, 92.32, 7.67। पहले ये सारी चीजें लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं इसी एग्जांपल में। नेक्स्ट एग्जांपल नहीं, अभी एग्जांपल तो हमारा 30% कंप्लीट हुआ, आगे का भी 70% बाकी है, राइट। देखो चलो ये सारा स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, फिर बाद में आप घर पे जूम कर कर इसको कर लीजिएगा। चलो हाँ राइट, चलिए थोड़ा ऊपर जाने दूं मैं। चलिए अभी ये जो सेकंड पार्ट है उसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। डन। तो ये कार्बन के परसेंटेज 92.32, 7.67। चलिए इसको उस टेबल में हम फिल करते हैं। तो देखिए भाई कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन 92.32, हाइड्रोजन 7.67 परसेंटेज, राइट। atomicmass कार्बन का बाई 12, हाइड्रोजन का 1, तो यहां पर 92.32 डिवाइड बाय 12 करेंगे, यहां पर 7.67 डिवाइड बाय 1 करेंगे। कहां गया हमारा प्यारा सा कैलकुलेटर?
सेवन पॉइंट सिक्स नाइन, ये हो रहा है सेवन पॉइंट सिक्स नाइन थ्री है और ये है सेवन पॉइंट सिक्स सेवन। इसके पीछे भी कोई एक डिजिट था, आगे वाले टॉपिक में पहले देख लेते क्या भाई एक डिजिट था यहाँ पर एक सेवन पॉइंट सिक्स सेवन टू। अच्छा चलिए सेवन पॉइंट सिक्स सेवन टू यहाँ पर तो सिक्स सेवन टू। चलिए अभी इन दोनों में से छोटा नंबर कौन सा है? यस, वैसे तो दोनों सेम ही है, लेकिन चलिए this is your smaller value. चलो तो स्मॉलर वैल्यू को डिवाइड करेंगे, मतलब इस वैल्यू को स्मॉलर से डिवाइड करेंगे, हाँ क्या बनेगा seven point six nine three, seven point six seven two, seven point six seven two divide by seven point six seven two. चलिए अभी ये तो वन, इसका आंसर सेवन पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, जो भी आंसर आ रहा है तो it is nearly again one, one point zero zero two. तो ये हो गया हमारा वन, ये भी हो गया हमारा वन। तो एक कार्बन एक हाइड्रोजन। चलिए भाई यहां से Empirical Formula तो ये हमारा मिल गया। अभी और एक बढ़िया सी चीज आने वाली है। हाँ, so empirical formula is equal to C H. चलिए भाई Empirical Formula हमारा ये बन गया सी एच। एम्पिरिकल मास भी इधर ही कैलकुलेट करके रख देते हैं भाई। Empirical formula mass is equal to twelve plus one is equal to thirteen. चलिए अभी एन का जो फॉर्मूला है, N is equal to molecular mass divide by empirical mass. अभी मॉलिक्यूलर मास तो क्वेश्चन में दिया नहीं है, तो एक और कहानी में नई ट्विस्ट, मतलब यार एक और बार आपको राम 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 करना पड़ेगा। कैसे देखिए, अभी आपको ये याद होना चाहिए, क्वेश्चन में एक डेटा दिया था, रिमेंबर क्या क्वेश्चन में हमें आगे वाले पेज पर हम चले जाते, वहां से आपको डेटा दिखा देते। देखिए, ओ सॉरी, हाँ यहां पर क्वेश्चन में आप देख सकते हैं, ये ऐसी एक चीज दी थी आपको, a volume of ten litre of this welding gas is found to weight कितना इलेवन पॉइंट सिक्स। मतलब कि अगर इस गैस की हम टेन लीटर लेते हैं तो उसका मास होता है इलेवन पॉइंट सिक्स ग्राम। हाँ, इसको कैसे यूज करना है देखिए, हाँ अभी यहां पर ये यूज करेंगे। ये क्वेश्चन में हमें क्या है, ओ सॉरी, क्वेश्चन में this is the given part, 10 litre gas is equal to 11.6 gram. तो अगर हम 22.4 लीटर गैस लेंगे तो उसका मास कितना होगा? उसका जो भी मास होगा equal to your molecular mass. Yes, क्योंकि मुझे पता है कि भाई 22.4 लीटर पर जो भी गैस होता है उसका जो भी मास निकल के आता है वो मॉलिक्यूलर मास होता है। तो मैं मॉलिक्यूलर मास को कैलकुलेट करने के लिए ये मेथड यहां पर यूज कर रहा हूं, राइट। तो देखिए मॉलिक्यूलर मास के लिए क्या करना है, 22.4 into 11.6 divide by 10। चलिए अभी इसका भी कैलकुलेशन कर लेते हैं फटाफट। मास कितना आया? 25.98। अच्छा चलिए भाई 25.984 मतलब नियरली इसे हम 26 ग्राम पर मोल लिख सकते हैं। यस लिख सकते हैं। अभी क्या बचा, नेक्स्ट हम क्या निकालेंगे, एन। यस, तो चलिए भाई एन के लिए क्या करना है, हाँ, so now N is equal to क्या, molecular mass divide by empirical formula mass. अच्छा, तो मॉलिक्यूलर मास कितना, 26, Empirical Formula मास ये रहा 13, तो n is equal to again क्या आ गया, 2। So now molecular formula is equal to n into empirical formula. So n is equal to 2, empirical formula थी हमारी CH। तो फाइनल आपका आंसर क्या बनेगा, C2H2। यहां पर आपका आंसर खत्म हुआ, लेकिन मुझे पहले से पता था क्योंकि हम बाय केमिस्ट्री के टीचर है। तो यार ये जो C2H2 है वो एक इथिल क्या हमारा गैस है भाई, ethyne CH triple bond CH वाला, ये हमारा इथाइन गैस है। इसे एसिटिलीन फ्लेम भी कहा जाता है जो वेल्डिंग में यूज होता है। हाँ, ये सारी चीजें लिखनी नहीं होती है, सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने आपको यहाँ पर दिखाया। तो चलिए इस पार्ट को भी थोड़ा फिर से एक बार रिपीट कर ले, आपको समझ में आ जाएगा।
जो भी हमने डेटा मिला था उस डेटा को हमने यूज करके यहां से कार्बन हाइड्रोजन के परसेंटेज, मास, रेडी, वहां से हमने निकाले मोल्स, मोल्स में ये स्मॉलेस्ट वैल्यू था, स्मॉलेस्ट वैल्यू को इस वैल्यू को स्मॉलेस्ट वैल्यू से डिवाइड कर लिया, ये वन वन मतलब हमारा Empirical Formula क्या निकल के आ गया, सी एच, सॉरी सॉरी हमारा फॉर्मूला निकल के क्या आ गया, सी एच। उसका मास कैलकुलेट किया थर्टीन। फिर नेक्स्ट ये स्टेप काफी इंपॉर्टेंट था आपके लिए, ये वाला, ये आपको याद रखना है। क्या ये गिवन डेटा आपको टेक्स्ट बुक में दिया हुआ होगा, लेकिन आपको समझ में तो आना चाहिए कि कैसे यूज करना है। तो टेन लीटर गैस का क्वेश्चन में नंबर दिया हुआ है कि इट इज अ इलेवन पॉइंट सिक्स ग्राम। तो हमने ये लॉजिक मेन हमारा है, सभी को यही लॉजिक अप्लाई करना है, ये आपको ज्यादा इस स्टेप को याद रखना है कि भाई ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर गैस लेंगे तो जो भी हमारा ये आंसर बनेगा will be equal to its a molecular mass. तो हम लिख सकते हैं यहां पर इक्वल टू मॉलिक्यूलर मास, क्योंकि मुझे पता है कि भाई जो भी गैस है एसटीपी पर अगर मैंने वन मोल लिया तो उस गैस का जो वॉल्यूम है वो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर होता है, एंड उस गैस का अगर मास कैलकुलेट करें जो भी मास बनता है वो मॉलिक्यूलर मास बनता है, राइट। एंड फाइनली हमने यहां पर एन कैलकुलेट कर लिया, एन का वैल्यू इससे मल्टीप्लाई कर दिया, तो finally answer is your C two H two, right. तो चलिए इसका भी आप स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे एक दो पार्ट में स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए ये भी पूरा पार्ट। चलो पहले इतना कंप्लीट करो, ओके। चलिए इसके बाद अब ये नीचे वाला पूरा पार्ट, ओके। तो I hope बच्चा लोग ये आपको पूरा ये जो भी Empirical Formula, molecular Formula वाला ये जो पूरा सेशन है हमारा परफेक्टली आपको समझ में आ गया होगा। एंड आई होप कि अभी किसी भी क्वेश्चन में आपको अभी इसके बाद कुछ ज्यादा देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी एंड प्रॉब्लम्स भी नहीं होगी, राइट। तो ये जो सारी चीजें कि आपने जो सारे स्क्रीनशॉट लिए, जो भी नोटबुक में लिखा, उसका अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए, अच्छे से अच्छे मार्क्स लाइए, राइट। चलिए तो अभी नेक्स्ट इसके बाद जो भी टॉपिक आने वाला है उसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए ला रहे होंगे। तब तक के लिए tata, bye bye, have a nice day.